हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल edu Mitra में। मैं तरूण सोलंकी आज आपके सामने लेकर आया हूं कुछ करंट अफेयर से जुड़ी हुई कुछ बातें जो अभी हाल ही में चल रहा है कोरोना वायरस। तो कोरोना वायरस के बारे में छह प्रमुख बातें जो आपको Exam point of view से जानना बेहद जरूरी है। तो वो बातें कौन-कौन सी है, आइए हम देखते हैं। इसका पहला पॉइंट, पहला पॉइंट कह रहा है शुरुआत। तो कोरोना वायरस की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई। कहां से हुई? चीन के वुहान शहर से, और प्रमुख केंद्र भी ये वुहान है। लेकिन सर्वाधिक मौतें हैं वो हुबेई प्रांत में हुई। सर्वाधिक मौतें किस कहां पर हुई थी? हुबेई प्रांत, चीन है। हुबेई भी कहां पर है? चीन में है। सेकंड पॉइंट है नामकरण। कोरोना वायरस का नामकरण कोरोना ही क्यों रखा गया? इसके पीछे कारण था कि इसके वायरस की आकृति क्राउन के समान थी। इसके वायरस की आकृति क्राउन के समान थी। तीसरा बिंदु कह रहा है भारत में पहला मामला। तो भारत में इसका जो पहला मामला है वो केरल में पाया गया। कहां पर पाया गया? केरल में पाया गया। तो देखो दोस्तों, कोरोना वायरस की शुरुआत तो कहां हुई? वुहान, चीन से। लेकिन ये धीरे-धीरे चीन के पड़ोसी देशों में भी फैल गया, जैसे जापान, भूटान, भारत आदि देशों में फैल गया। भारत ने अपने जितने भी लोग थे जो चीन में थे उन सबको सुरक्षित निकाल लिया है। चौथा पॉइंट क्या है? चौथा पॉइंट है यह एक आरएनए वायरस है। यह क्या है? कोरोना वायरस क्या है? एक आरएनए वायरस है जो श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। चौथा पॉइंट यह है कि कोरोना वायरस एक आरएनए वायरस है जो श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। पांचवा, WHO, WHO का पूरा नाम है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका हिंदी में नाम होता है विश्व स्वास्थ्य संगठन। तो WHO ने इसे अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी। कोरोना वायरस के कारण WHO ने क्या किया? अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की। तो WHO के बारे में कुछ जान लेते हैं। WHO की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई। WHO की जो स्थापना है 7 अप्रैल 1948 को हुई तथा इसका मुख्यालय तथा इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो WHO का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड। और स्थापना हुई 7 अप्रैल 1948। यह भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। और लास्ट छठी बात, कोरोना वायरस स्क्रीनिंग यंत्र। कोरोना वायरस स्क्रीनिंग यंत्र भारत एवं म्यांमार की सीमा पर स्थापित किया गया है। तो छठा पॉइंट क्या है? भारत और म्यांमार की सीमा पर क्या स्थापित किया गया है? कोरोना वायरस स्क्रीनिंग यंत्र।
तो आपको ये जानकारी कैसी लगी ये कमेंट करके जरूर बताना। अगर अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसी ही रोचक बातें हम आगे भी जारी रखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, thank you.